प्यारे बच्चों असलाम अलेकुम दर्जा हमारा आठ में है सब्जेक्ट उर्दू मुज़ू है गोतुमबुद। आज हम गोतुमबुद के बारे में पढ़ेंगे। गोतुमबुद जो बुद्ध मजब की बानी हैं वो गोतुमबुद का असली नाम सदारत था वो बुद्ध मत के बानी है गोतुमबुद ने डाली है गोतुमबुद ने डाली है जो दुनिया के मजभब में से एक है वो हैं दुनिया में बहुत सारे मजभब हैं मजभब की जमा मजभब हैं सदारत कपल विस्तु के राजा का बेटा था जो नेपाल की सरहदों के नजदीक शमाली हिंदुस्तान के एक शेर है वहां का जो राजा था उसका बेटा कौन था ये सदारत था कपल विस्तु के जगा का नाम है सदारत जिसकी जदात गोतम और कबीला शाकिया था वहां जदात उसकी क्या थी गोतम और कबीला क्या था शाकिया कबीला से तलब रखता था नेपाल की मौजूदा सरहदों के बीच लंबाई के मकाम पर 563 कबल मस्जिए में पैदा हुआ 19 बरस की उम्बर में उनकी शादी अपनी हम उम्बर मामुजाद बेहन से हुई वहां शादी उसकी किस के साथ हुई अपनी मामुजाद बेहन जो उसकी उम्बर के थी उससे हुई चाही महाल में पुर्टगेश महाल में उनकी परवश हुई पुर्टगेश होगा आशवश्रत से उसकी परवश हुई ताहम वो खुद इस महाल का खुगर नहीं हुए वो इसके आदी नहीं बनें वो बेकल रहते थे बेकल होगे बेकल रहते हैं रहना हुआ बेकरा रहता था बेस्कून सुकून उनको नहीं तक गुए अच्छी माहुल में में रहके उनको अच्छा गुए वो बेकरारी रहते थे उनको सुकून नहीं मिलता था उन्होंने मेशाइदा किया, कि बेश तर इंसन ग्रीब है 머जा, उन्होंने इस चीज का पूरा मुछा किया मुछाकी और गोर से देगा, कि बह। सारे लोग जो है, समय ही, ग्रीब हैं। और इस महरूमी की सबब, मसलसल अबतुलाओं में गेरे रहते हैं। को यह हैं बँद सारो ऐसमाशों में की होता है वोगेरे रहते हैं। खत्य कि एहल श्रॉथ भी अक्सर मायूस और नाहुश रहते हैं। इहल श्रॉथ parameter कहते हैं जिन पास माल मालदार लोगS बहां हो खुश नहीं होते थे . नेज हर शेखस बीमारी के शिकार होता और आखर कर मार जाता था वहाँ ऐसा कि हर एक आदमी इतना कुछ हो कि भी वो बीमार हो जाता था और आखर कर वो मार जाता था सदारत ने गोर किया कि कोई ऐसी कैफित भी है कोई ऐसी बात भी है जो इन आरजी मसर्तों से गोई इन खुशियों से जो बिला आखर मौत और मिमारी से पामाल हो जाती है मगरा हुआ और दाईयों मसारत के हामल हो मगरा कहते हैं खाली है खाली मसारतों के हामल होते हैं गोई खाल सी खुशियों के माहिर होते है मगरा हुआ और दाईयों मसारत के हामल हो 29 बरस की अमर में गोतम ने अपनी अज़वाजी जिन्गी से कनारा कशी का फैसला किया है 29 साल की जब उनकी अमर की उनों ने अपना गार बार शोड़ाजी जिन्गी जो शादी उसने की थी वो उसने छोड़ दिया वहाई पर गार को और खुद को भी सच की तलाश के लिए वकफ कर दिया है वहाई खुद निकल गए वहाई सच की तलाश के लिए वो महल से रुआना हो गए अपने महल से निकल गए उनों ने अपने बीवी अपने नौमलोग बच्चे और तमाम दनावी असायास को तरक कर दिया असायशात को तरक कर दिया वो एक वो एक मुफलिस योगी बन गे वहें बिलकुल योगी कहते हैं मजबी वर्जश करने वारा ने कुछ अर्सा उन्होंने इस दोर के मशूर योगी उल्माज से इलम हासल किया उनकी इफकार से मकमल अहगाई हसल हो जाने के बाद उन्होंने इनसान की गैर इत्मनान बख्ष मसायल के अपने खाल विज़ा किये ये ख्याल आम है कि इंतहा दर्जे का जहीन सच के रास्ते को अमवार करता है गोत्मने खुद भी एक सिन्यासी बनने की कोशिश की और कैई साल वफा का किशी और खुद अजायती के मरहायल से गुज़ते रहे आखर कार उसे अध्राक हुआ खुद आजायती के मरहायल से गुज़ेगए उनको बहुत अजायती मिली तकलीफें मिली आखर कार उसे अध्राक हुआ कि जिसम को अजायत देने से जहन में वहाम पैदा होता है गोई जेन खराब हो जाता है, जेन में परशानी बन जाती है इसलिए ये रियाजत उन्हें सच की गर्बत न दे सके चनाच ये उन्होंने फिर से बाकाइदा खुराक लेनी शुरू की और फाका कशी को तरक कर दिया गोई बिल्कुल वोपे रहते थे और फिर वो उन्होंने क्या कि फाकाद कशी को क्या के तरक किया फिर वो खुराक लेनी उन्होंने शुरू की यहां तक यह हमारा पहला ये वीडियो हम दूसरी वीडियो में इसके बाद पढ़ेंगे बाकी बास स्लाम